हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं यूटूब चैनल, आज मैं बताने जा रहे हूँ हरी मिर्च के बैनिफिट्स, ग्रीन चिली बैनिफिट्स, जी हाँ हरी मिर्च भारतिये खाने की जान, भारतिये रसोई में हरी मिर्च के बिना कोई काम नहीं होता है, हमारे हर खाने में हरी मिर्च बहुत जरूरी होती है अक्सर आपने देखा होगा कि खाने की टैबल पर प्याज और हरी मिर्च तो जरूर ही होती है इससे खाने का टैस्ट भी बढ़ जाता है हाँ जिन लोगों को हरी मिर्च का टैस्ट बहुत ज्यादा तीखा लगता है या बरदाश नहीं होता है वो हरी मिर्च से थोड़ी दूरी बना कर रखते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हरी मिर्च कितनी फायदे मंद है? अगर आप नहीं जानते हैं, तो आज से ही हरी मिर्च खाना शुरू कर दीजिए। हरी मिर्च से हमारी सहत को मिलते हैं डहरो फायदे। हरी मिर्च से आपको दर्द में आराम मिल सकता है, खास करके अर्थ राइटीज जैसे दर्द में बहुत आराम मिलता है जी हाँ वजन कम करने से लेकर ग्लोईंग स्कीन तक इसमें आईरन, प्रोटीन, कोपर, कार्बो हाइड्रेट्स, पुटेशियम जैसे तात्व पाये जाते हैं हरी मिर्च को अपने खाने में शामिल करने से आप बहुत सी स्वास्थे समंदी समस्याओं से बच सकते हैं हरी मिर्च वजन कम करने में बहुत फायदे मंद है और आईए जानते हैं इसके कुछ और फायदे हरी मिर्च बलड शुगर को कंट्रोल करने में बहुत मददगार है इसमें मुझूद कैपसेसिंस नाम का कमपाउंड दर्द निवारक के रूप में काम करता है इसमें विटामिन सी भरपूर मातरा में होता है और ये बोडी टैमपेचर को भी नियंतरित रखती है ये डाइबिटीज के पेशेंट के लिए रामबान इलाज है और इसके सेवन से अर्थराइटीज जैसे दर्द में आराम मिलता है पाचन तंतर के लिए बहुत ही लाब जायक है हरी मिर्च में पाये जाने वाला कैपसीन सिन कमपाउंड आतों को हैल्दी बैक्टिरिया बनाने में बड़ावा देता है जिससे पाचन तंतर स्वस्त रहता है इसकीन के लिए भी हरी मिर्च बहुत फायदेमंद है हरी मिर्च में विटामिन सी भरपूर मातरा में पाया जाता है इसमें बीटा कैरोटीन के गुण भी होते हैं इसके सेवन से स्कीन पर ग्लो आता है और जुर्यां कम होती है रोजाना एक हरी मिर्च का सेवन करने से अलसर की प्रॉबलम नहीं होती है इससे मूँ और पेट के अलसर में आराम मिलता है जिस खाने में आप हरी मिर्च का उपयोग करते हैं उससे भूग को नियंतरित रखने में बहुत फायदा मिलता है जिससे आपकी भूग नियंतरन म रहती है और आपका और फेट कम करने में भी मदद मिलती है सर्दी जुखाम की समस्या में भी आपको हरी मिर्च खाने से आराम मिल सकता है दरसल इसमें मोजूद कमपाउंड ब्लड सर्कुलेशन को उत्तेजित करता है इससे बलगम का श्राब पतला बनता है अगर आप बजन गटाने की सोच रहे हैं तो आपको हरी मिर्च का सेवन जरूर करना चाहिए रिसर्च की माने तो हरी मिर्च में विटामिन सी होता है जो त्वचा में कोलेजन संस को बढ़ाने में मदद करता है यह चमकदार और स्वस्त त्वचा के लिए जरूरी है इसमें मोजूद विटामिन ए त्वचा की उम्र को बढ़ाने वाले संकेतों को कम करता है हरी मिर्च पाचन तंद्र को भी सुधारती है क्यूंकि इसमें डाइटरी फाइबर होता है कब बहुत ही अच्छा इसका बैनिफिट हमें मिलता है तो इसे आप अपने भोजन में जरूर शामिल करें वीडियो में वताई गई विधी और तरीकों और सुझाओं पर अमल करने से पहले अपने डॉक्टर या संबंदित एक्सपर्ट की सला जरूर लें अगर वीडियो अच कर दो है